आप देख रहे हैं न्यूज ब्रोड्कास्ट प्रदेश में बिजली सुविधार नहीं वलकी सियासत का टूल बन गई थी बिना सिफारिश के सड़क नहीं बनती थी और पानी के स्थिती तो किसी से छिपी ही नहीं है। अच्छी तरह से जानती है उन्होंने कहा कि पहले बिजली आती कम जाती ज्यादा थी बिजली आती भी थी तो वहीं आती थी जहां नीता चाहते थी लेकिन प्रदेश में सभी को सभी जगा एक समान बिजली मिलती है अब गरीब के घर भी बिजली आती है और गाउं की सड़क किसी सिफारिश की मौताज नहीं है प्रदेश की जनता को जानना चाहिए कि किस तरह शहरी प्लानिंग को राजनीती का शिकार बनाया जा रहा था उन्होंने कहा कि 12-17 से पहले प्यम आवास योजना शहरी के दहट 18,000 घरों की सिर्कृति दी गई थी लेकिन दातकालें सरकार में 18 घर भी नहीं बना कर दियो जरान जो लोग योपी सरकार को चला रहे थे वो गरीबों की अवास में लगातार अडंगा डाल रहे थे उनका ये कृत्य योपी के लोग कभी नहीं भूल सकते प्रधान मंत्री ने मुक्य मंत्रे की पीट थप थपाते वे कहा कि मुझे संतुष्टी है कि योगी सरकार आने के बाद शहरी गरीबों को 9 लाख आवास बना कर दिये गए हैं शहर में रहने वाले गरीब भाई बहनों को 14 लाख आवास के निर्माड अलग अलग चरन है नमबर पर लखनौ और दूसरे नमबर पर कानपुर है इस मुद्धे पर आपकी कहरा है और आप पिये मोदी की इन बातों से किस हद तक सहमत है कॉमेंट के जारिये हमें जरूर बताए